सिंह राशि 5,6,7 मार्च, एक दिन रहे सावधान। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे सिंह राशि के बारे में। आने वाले अगले तीन दिन 5 मार्च से लेकर 7 मार्च तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष का समय है और सिंह राशि वालों के लिए आने वाले अगले तीन दिनों में से एक दिन सावधान रहने की जरूरत है। चलिए शुरुआत करते हैं 5 तारीख गुरुवार से। 5 तारीख गुरुवार को सुबह दशमी तिथि रहेगी, उसके बाद एकादशी तिथि प्रारंभ होगी। पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करेंगे। बृहस्पति का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। सिंह राशि वालों, इस दिन आपको बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ होने वाला है। यह दिन आपकी किस्मत को चमका सकता है। भाग्य का पूरा साथ मिलते हुए दिखाई देगा। इस दिन आपका मान सम्मान बढ़ेगा। सरकारी कामों में सफलता का योग है। मुकदमेबाजी में, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद में, बहस में आपकी जीत हो सकती है। समय आपके लिए बहुत शुभ और खास होगा। आपका दबदबा अपने कार्यस्थल पर कायम होगा और सामाजिक स्तर पर आपका दायरा इस दिन बढ़ सकता है। बड़े-बड़े लोगों से आपके अच्छे संबंध कायम होंगे। आपके मित्र आपके काम आएंगे और मित्रों की मदद से बड़े पुराने अधूरे काम भी बनते हुए दिखाई देंगे। यह समय आपके लाभ में वृद्धि करेगा। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा। आपकी लव लाइफ भी खास रहेगी। विद्यार्थियों को विशेष सफलता इस दिन प्राप्त होगी। दोस्तों इस दिन आपको अपनी सेहत का थोड़ा ख्याल रखना चाहिए और थोड़ी सी सावधानी ट्रैवलिंग में जरूर रखें। शेष सभी मामलों में दिन अति उत्तम बना हुआ है। यह दिन आपको अचानक से बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ करवा सकता है। इस दिन आपकी लॉटरी भी लग सकती है। शेयर्स में सट्टे लॉटरी में प्रॉफिट हो सकता है। रुका हुआ धन मिलने की संभावना इस दिन प्रबल होंगी। इस दिन पुत्र सुख की प्राप्ति तक हो सकती है। आपके बच्चों से जुड़ी तमाम तरह की परेशानियां दूर होते हुए नजर आएंगी। बच्चों की तरक्की से आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। बात करें 6 तारीख शुक्रवार की, इस दिन सुबह एकादशी तिथि रहेगी। उसके बाद द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी। पुष्य नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे। शनि का नक्षत्र रहने वाला है। शुक्रवार के दिन आपकी मेहनत बढ़ सकती है। अधिक मेहनत आपको इस दिन करनी पड़ेगी। कार्यस्थल पर काम की अधिकता बनी रहेगी और जॉब करने वालों की भागदौड़ भी इस दिन बन सकती है। इस दिन डेली इनकम भी बढ़ते हुए दिखाई देगी। व्यापार कारोबार में मुनाफा होगा। विदेशी कामों में फायदा होगा, लेकिन आपको अपने कामों के लिए बहुत बड़े रिस्क नहीं लेने चाहिए। इस दिन स्वभाव में थोड़ा क्रोध बढ़ सकता है। बोलचाल में सावधानी रखनी होगी। लड़ाई झगड़े से आपको दूर रहना होगा।
पुराने उधार की वापसी हो सकती है, लंबी दूरी की यात्राएं हो सकती हैं, नए कामों के लिए धन की व्यवस्था भी होगी, कर्ज भी समाप्त होंगे, लेकिन कुछ जरूरी कामों के चलते आपके खर्च बढ़ सकते हैं। दोस्तों, इस दिन वैवाहिक जीवन में छोटे मोटे उतार चढ़ाव आ सकते हैं। आपको मीठे बनकर अपने काम निकलवाने चाहिए। लाइफ पार्टनर के सहयोग में कुछ कमी दिखाई दे सकती है। परिवार के सदस्य आपका साथ देंगे, मित्रों से भी मदद प्राप्त होगी। विद्यार्थियों के लिए समय खास रहेगा और लव लाइफ भी खास रहेगी। बात करें सात तारीख शनिवार की, इस दिन त्रयोदशी तिथि रहेगी, अश्लेषा नक्षत्र होगा, चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे, बुध का नक्षत्र रहेगा। यह दिन आपके पैसे को सही जगह लगवाने वाला है। नई इन्वेस्टमेंट का कोई विचार हो सकता है। आप अपने काम को बढ़ाने का प्रयास करेंगे और आप सफल भी होंगे। यह समय आपकी मुलाकात अपने मित्रों से हो सकती है। इस दिन आपके घर में कोई मांगलिक कार्य हो सकता है। मेहमानों का आना जाना भी हो सकता है। अपनी उम्र से बड़े लोगों से फायदा होगा। बड़े भाई बहन का सहयोग प्राप्त होगा। सोने चांदी जैसे आभूषण भी मिल सकते हैं। तमाम तरह की सुख सुविधाएं प्राप्त होगी। मनपसंद चीजें भी मिलेंगी। इस वजह से आपके कुछ खर्च भी बढ़ सकते हैं। मौज मस्ती के चलते इस दिन खर्च हो सकते हैं। काम में मन लगा रहेगा, लेकिन खर्चे बढ़ सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय माता दी, जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें।